सामने खड़ा है आपके xuv700 का blaze edition, या फिर आप इस एसयूवी को the best of xuv700 भी कह सकते हैं। ये blaze edition आपको सिर्फ टॉप एंड वेरिएंट में मिलेगा ax7l के साथ। और जितना ये नाम यूनिक तरीके से सोच कर रखा गया है, क्योंकि ब्लेज का हिंदी में मतलब होता है ज्वाला, तो ठीक उसी तरीके की थीम और इंस्पिरेशन आपको इस एसयूवी में मिलने वाली है। रेड कलर का मैट फिनिश के साथ अब आपको इसमें पेंट मिलता है, और जो इस मैट और रेड के कॉम्बिनेशन के साथ ये ब्लैक का यूनिकनेस आप देख रहे हैं ना, क्या डैम गुड लग रही है गाड़ी। सबको पता लग जाता है इस गाड़ी की प्रेजेंस से कि ये महिंद्रा की xuv700 है, लेकिन इसके लुक और इसकी यूनिकनेस की वजह से एक बार फिर भी सब पूछ रहे हैं कौन सी गाड़ी है, कौन सा वेरिएंट है। ठीक उसी चीज को कंटिन्यू रखने के लिए इस यूनिक एडिशन के महिंद्रा सिर्फ 2500 यूनिट बनाएगा, तो अगर आप चाहें तो उस लिस्ट में शामिल हो सकते हैं। क्या कुछ आपको इस blaze edition में मिलेगा, हम इस वीडियो में आज डिटेल से बात करने वाले हैं। इस एडिशन का प्राइस 24 लाख और चौबीस हजार रुपए एक शोरूम से शुरू होता है। सामने जो आप देख रहे हैं सबका बाप है, क्योंकि ये है सिर्फ और सिर्फ top end variant diesel with automatic, जिसकी कीमत है छब्बीस लाख चार हजार रुपए एक शोरूम, लगभग साढ़े उनतीस लाख रुपए खर्च करने पड़ेंगे आपको इसके लिए। तो क्या कुछ है, चलिए बात करते हैं। सबसे पहली चीज यूनिकनेस है इस गाड़ी के एक्सटीरियर, इस बॉडी के ऊपर पेंट में रेड है और बहुत ही नीटली जो इसके ऊपर मैट फिनिश आ रही है ना, बहुत ज्यादा सुंदर लग रही है। साथ में ये ब्लैक कलर के अलॉय व्हील्स बहुत सुंदर दिखाई दे रहे हैं। ब्लैक कलर के ORVMs अलग ही लेवल के एक लुक ऑफर कर रहे हैं। ब्लैक कलर की पूरी रूफ रखी गई है, गाड़ी का B pillar black, C pillar black, तो एक पूरी यूनिकनेस इस गाड़ी में अब आपको दिखेगी। चलिए एक बार जरा आपको इंटीरियर भी दिखा देता हूं। ये देखिए, black with red accents, AC vents के साइड में आपको रेड एक्सेंट्स दिखेंगे, स्टिचिंग आपको सारी रेड दिखेगी, स्टीयरिंग पर स्टिचिंग वो रेड दिखेगी। कहीं भी नॉर्मल क्रोम का यूज ना करके अब आपको डार्क क्रोम मिलने वाली है पूरी गाड़ी में। मतलब जितनी प्रीमियम ये एसयूवी पहले थी, अब उससे कहीं ज्यादा और प्रीमियम और यूनिकनेस इस एडिशन के साथ आपको मिलने वाली है। तो एक एक करके सब चीज की बात करेंगे। टॉप एंड है तो डेफिनेटली एडास भी है, 360 डिग्री कैमरा भी है, और सामने महिंद्रा की ये सिग्नेचर ग्रिल ग्लॉसी फिनिश के साथ, तो भाई क्या लग रही है। और यहां पर आपको महिंद्रा का लोगो भी अब आपको डार्क क्रोम के साथ मिलेगा। 360 डिग्री कैमरा का फ्रंट कैमरा, सामने ये ग्रिल बहुत ओपन एरिया के साथ है, तो डेफिनेटली गाड़ी के कूलिंग सिस्टम के लिए एक प्लस पॉइंट है, इसे ब्रीथ करने के लिए बहुत जगह मिलेगी। सेम चीज नीचे यहाँ पर रेडार आपको मिलेगा, ऊपर विंडशील्ड के ऊपर एडास से रिलेटेड कैमरा जो है वो आपको मिलेगा। तो front collision warning, lane keep assist, ये जितने एडास के फीचर होते हैं सब मिलेंगे।
आगे LED based sequential turn indicators, proper LED में आपको हेडलैम्प्स मिलते हैं, जहां पर आपको ऑटो फोकस का फंक्शन जो है वो भी मिलता है, यानी गाड़ी अगर कहीं डार्क जगह पर है तो ऑटोमेटिकली इसके हेडलैम्प्स जो है वो थोड़ा सा अपनी ब्राइटनेस को बढ़ा लेते हैं। फॉग लैम्प भी मिलेंगे जो कि नीचे है और ये भी आपको एलईडी ही मिलने वाले हैं। उस साइड स्विच होते हैं क्योंकि वहां पर एक चीज और है जो आपको नोटिस करनी चाहिए और मैं डेफिनेटली करवाऊंगा, और वो है blaze edition की यहां पर बैजिंग। यहां आपको blaze edition देखने के लिए मिलेगा। सेम चीज आप अंदर भी देख पाएंगे। अंदर कहां पर? हेडरेस्ट पर, ये देख रहे हैं आपको हर हेडरेस्ट पर इसी तरीके से blaze edition की जो लोगो कह लीजिए या एम्बलम कह लीजिए वो आपको मार्क्ड मिलेगा। बहुत अच्छी तरीके से उसको स्टिच किया गया है। उसके बाद क्लाइडिंग्स, मुझे स्कॉर्पियो एन और xuv700 इनकी क्लाइडिंग्स बहुत सुंदर लगती हैं क्योंकि ये बहुत ज्यादा चौड़ी नहीं है तो ओवरडन नहीं लगती, सटल है, गाड़ी के डिजाइन के साथ बहुत मस्त तरीके से जाती हैं। All black diamond cut alloy wheels 18 inches के रहेंगे और प्रॉपर टायर साइज 235 60 आर अठारह। आगे वेंटिलेटेड डिस्क, पीछे सॉलिड डिस्क, यानी चारों व्हील में डिस्क ब्रेक्स आपको मिल जाती हैं। अब अगर मैं इस गाड़ी के व्हील बेस की बात करूं तो 2829 mm का इस गाड़ी का व्हील बेस है जो कि बहुत शानदार है। यही रीजन है कि गाड़ी कैबिन में बहुत अच्छा स्पेस देती है, काफी कंफर्टेबल है। ORVMs आपको ऑल ब्लैक यहां पर मिलने वाले हैं ग्लॉसी फिनिश के साथ। 360 डिग्री कैमरा का साइड कैमरा आपको मिलेगा, एलईडी बेस्ड टर्न इंडिकेटर इसी के ऊपर माउंटेड है, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल भी है, फोल्डेबल भी है। विंडो के नीचे जो आप बेल्ट लाइन देख रहे हैं ये ऑल ब्लैक ही रखी गई है, कोई क्रोम वगैरह इसके ऊपर यूज नहीं की। ए पिलर आपका जो है बॉडी कलर रहेगा, बी पिलर यहां पर आपको ग्लॉसी फिनिश के साथ मिलेगा, सेम चीज सी पिलर के साथ है, उसका भी ग्लॉसी फिनिश ही दिया गया है ताकि वो बहुत ही नीटली इसके रेयर में स्पॉइलर और विंडशील्ड के साथ मर्ज हो जाए। एक बार अगर आप यहां से चेकआउट करेंगे तो आपको गाड़ी की पूरी लेंथ का भी आइडिया लगेगा। गाड़ी की पूरी लेंथ 4695 mm की है, 200 mm का ऑलमोस्ट जो है ग्राउंड क्लियरेंस आपको xuv700 ऑफर करती है। स्मार्ट डोर हैंडल्स आपको यहाँ पर मिल ही जाते हैं, यहाँ से आप इजीली इसे कर सकते हैं। थोड़ा सा इसके साथ इशू भी आता है कई कस्टमर्स को। सीट मेमोरी फंक्शन के साथ आती है, तो आप देख रहे हैं वेलकम फीचर भी है, तो गाड़ी सीट जो है पीछे जा रही है। यहाँ जो ये जो आप देख रहे हैं ये लंबार सपोर्ट आपको मैनुअल दिया गया है, लेकिन जो एडजस्टमेंट है वो सब आपको इलेक्ट्रिक दिए गए हैं, जिसमें आपको मेमोरी फंक्शन भी मिलेगा 1 2 3। इसकी हमने ऑलरेडी बात कर ली कि आपको डार्क क्रोम यहाँ पर दिखने वाली है। डोर्स बहुत ही ज्यादा प्रीमियम दिखाई दे रहे हैं, ऑल ब्लैक है, कहीं पर कलर कॉम्बिनेशंस को यूज नहीं किया गया, लेकिन जिस हिसाब से इसमें फिट एंड फिनिश है और जैसी क्वालिटी यूज की है, यहां पर आप देख रहे हैं ये सब आपको सॉफ्ट टच मिलेगा। ये पूरा आपको पियानो फिनिशिंग के साथ दिया गया है। यहां पर ये जो आप हाईलाइट देख रहे हैं अगेन पियानो फिनिशिंग, ऊपर डार्क क्रोम आपको मिल जाएगी। ये बटन्स जो है इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टमेंट के वो भी आपको पियानो फिनिशिंग के साथ मिलते हैं। इवन देन यहाँ पर जो कंट्रोल्स आप देख रहे हैं ये सब भी पियानो फिनिशिंग के साथ मिलते हैं। अभी हम इसकी बात करेंगे, उससे पहले जरा आप आइए एक बार गाड़ी की रियर प्रोफाइल पर। यहां से जब आप xuv700 को देखते हैं ना, ये देखिए यहां से गाड़ी और ज्यादा आपको थोड़ी सी प्रीमियम फील होती है। सबसे पहली चीज, ये जो इसके टेल लैंप्स है बहुत अच्छे लगते हैं। ये सिक्वेंशियल में आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाता है, वो काफी सुंदर दिखाई देता है। लेकिन रिवर्स लैंप और ये जो नॉर्मल आप देख रहे हैं यहाँ पर स्टॉप लैंप आपको नॉर्मल हाइलोजन दिया गया इतनी महंगी गाड़ी में भी। लेकिन ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं, ये जिसको इसका ऑलवेज ऑन मोड में जलता है वो काफी सुंदर है और वो एलईडी बेस ही आपको मिलता है। रेयर में पार्किंग कैमरा आपको मिलेगा, गाइडलाइंस भी डेफिनेटली इसकी क्वालिटी में आपको भी जरूर चेक कराऊंगा। पीछे भी महिंद्रा का लोगो जो कि डार्क क्रोम के साथ है, स्पॉइलर दिया गया है जो कि पूरी गाड़ी को एक no doubt sportier look offer करता है। Black shark fin antenna, high mounted stop lamp, washer, wiper, defogger, ये चीजें आपके पास यहाँ पर है। XUV700 AX7L पूरी बैजिंग यहाँ पर आपको मिलेगी, सब डार्क क्रोम के साथ है। पीछे केवल आपके पास दो ही पार्किंग सेंसर्स दिए गए हैं। कॉस्ट कटिंग, और ऐसी प्रीमियम गाड़ी के साथ ये चीजें बिल्कुल शोभा नहीं देती। एक्चुअली इसके साथ साथ मैं कुछ चीजें और मिस करता हूं। सबसे पहली चीज जो मैं मिस करता हूं वो है इलेक्ट्रॉनिक टेल गेट। यहाँ आपको पावर टेल गेट ऑफर नहीं किया जाता, नॉर्मल दिया जाता है, देख सकते हैं आप। अगर इलेक्ट्रिक होता तो बहुत ही ज्यादा वंडरफुल चीज हो सकती थी, बहुत काम का फीचर है। और एक चीज मैं जो मिस करता हूँ, कोई कर्टन्स नहीं आते हैं, ये चीज मैं बहुत मिस करता हूं। तो ऐसी कुछ कुछ चीजें हैं जो कि मेरे को इस प्रीमियम एसयूवी में भी कमी दिखाई दे जाती है। लेकिन जिस पॉइंट ऑफ व्यू पर हम इस गाड़ी को देखते हैं, जैसा ये एक्सपीरियंस आपको देती है, जैसा इसका इंजन है, जिस तरीके से वो पावर डिलीवर करता है, जो आपको फन टू ड्राइव एक्सपीरियंस देता है, ये चीजें आपको फिर जो है थोड़ी सी नजरअंदाज करनी पड़ जाती हैं। चलिए बूट खोला ही है, टेलगेट तो आप देख लीजिए, ये पूरी ट्रिम आपको हार्ड प्लास्टिक से कवर्ड मिलेगी, जिसकी फिट एंड फिनिश क्वालिटी काफी अच्छी फील होती है। इमरजेंसी एग्जिट वाला कोई ऑप्शन आपके पास, हाँ है तो सही है, इमरजेंसी एग्जिट का ऑप्शन आपके पास यहाँ पर जरूर है। ग्रैब हैंडल यहाँ पर आपको दोनों साइड दिए गए हैं ताकि आप इजीली इसे क्लोज कर पाए। दूसरी चीज, सेवन सीटिंग ऑप्शन है ये, तो सेवन सीटिंग में आपको जो रेयर वाली लास्ट रो की जो सीट मिलेगी वो 50-50 स्प्लिट ऑप्शन के साथ मिलेगी। आपको सीट बेल्ट्स वगैरह टक इन करने के लिए प्रॉपर क्लिप्स जो है वो यहाँ पर दिए जाते हैं, कप होल्डर्स पीछे दिए जाते हैं, 12 वोल्ट का पावर सॉकेट, अगर आपने कभी वैक्यूम टायर इन्फ्लेटर यूज करना है वो आप कर सकते हैं। पीछे थर्ड रो में भी एसी वेंट्स हैं जिसकी स्पीड आप यहीं से कंट्रोल कर सकते हैं। ऊपर स्पीकर्स हैं, ग्रैब हैंडल्स दिए गए हैं जो कि फोल्डेबल हैं विद कोट हुक्स। तो इन चीजों का तो बहुत सही तरीके से ध्यान रखा गया है, इसीलिए मैं इसको प्रीमियम एसयूवी कहता हूं, महिंद्रा भी कहता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैं ही कहता हूं। यहाँ आपको कुछ टूल किट, सेफ्टी ट्रायंगल्स, ये सब चीजें मिलेंगी। स्पेयर व्हील जो है वो आपको इसका नीचे मिलता है, ये एक स्पेस सेवर है और नॉर्मल स्टील व्हील जो है वही आपको मिलने वाला है। रिफ्लेक्टर्स यहाँ पर blaze edition की प्रॉपर एक बैजिंग जो है वो आपको यहाँ पर भी विजिबल हो जाएगी। इधर आप चेकआउट करेंगे तो डीजल और पेट्रोल के साथ भी डेफिनेटली जा सकते हैं और यहाँ आपको डीईएफ डालने का जो है वो प्रॉपर मिलेगा। पावर्ड विद एड्रोनॉक्स जो कि इसका स्मार्ट सिस्टम है, तो डेफिनेटली टॉप एंड वेरिएंट है, तो आपको इसमें कनेक्टेड इंटरनेट कनेक्टिविटी से जितने फीचर्स होते हैं वो सब कुछ आपको यहाँ पर फिलहाल मिलने वाला है। चाबी, इसमें कोई blaze edition का टच नहीं है, जो कि मैं मिस कर रहा हूं, डेफिनेटली होना चाहिए था। पीछे महिंद्रा का लोगो, फ्लिप की लॉक करेंगे तो डेफिनेटली एक टक आवाज और ओ आर वी एम्स जो है वो आपके फोल्ड हो जाएंगे। अनलॉक करेंगे तो ओ आर वी एम्स आपके अनफोल्ड नहीं होंगे। जैसे ही आप इग्निशन ऑन करेंगे तब जरूर हो जाएंगे। अगर आपसे बीच मिडल वाली की को आप होल्ड कर कर रखते हैं तो बूट जो है आपका वो भी अनलॉक हो जाएगा, लेकिन वो पॉपअप नहीं होगा, आपको खुद जाके वहां पर वो बटन को प्रेस करके रिलीज करना पड़ेगा। चलिए, सबसे पहले चीज ये हमने बता दिया था आपको, मेमोरी फंक्शन डेफिनेटली आपको मिलता है। सीट्स लेदरेटेड हैं और इसके ऊपर रेड स्टिचिंग, ये बीच बीच में रेड इंसर्ट्स, स्टीयरिंग के ऊपर रेड स्टिचिंग आपको यहाँ मिलेगी। यहाँ पर सामने जहां पर आपको सॉफ्ट टच मिलेगा सब रेड स्टिचिंग, एसी वेंट्स की सराउंडिंग्स में। यहाँ मिडल में आप देखेंगे तो ये सेंटर कंसोल में बहुत अच्छी फिनिशिंग दी गई है। ये रोटर डायल के ऊपर भी आपको, ये गियर नॉब के नीचे भी आप देखेंगे तो डार्क क्रोम का यूज किया गया है। आर्मरेस्ट के ऊपर भी वही चीज आपको मिलेगी। मतलब पूरा फील गुड फैक्टर जितना महिंद्रा कर सकता था ना सब किया है इस गाड़ी में पेल के। और डेफिनेटली इस गाड़ी का जो कॉकपिट है वो बहुत ज्यादा प्रीमियम है, बहुत ज्यादा प्रीमियम। एक्चुअली ने इस गाड़ी ने ना महिंद्रा के लिए बहुत कुछ किया है। जो एक इमेज थी रफ एंड टफ के साथ गाड़ी प्रीमियम बना पाएगा या नहीं, xuv700 ने बता दिया कि भाई हम कर सकते हैं। सबसे पहली चीज म्यूजिक सिस्टम, सोनी के स्पीकर्स, आपको यहाँ पर टोटल स्पीकर एंड ट्विटर्स जो हैं वो सब मिलाकर सब वूफर वगैरह 12 मिलते हैं। 10.25 इंचेस का आपके पास यहाँ पर इंफोटेनमेंट सिस्टम रहने वाला है। सेम साइज का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी है जिसकी अभी हम बात करते हैं। ये डोर की ऑलमोस्ट हमने बात कर ली थी, लेकिन कुछ चीजें रह गई थी, जैसे कि ड्राइवर साइड वाली जो आपको विंडो है वो वन टच में अप एंड डाउन मिलेगी विद एंटी पिंच। बाकी जो विंडोज हैं वो आपको नॉर्मल दी गई हैं, वो कोई वन टच में अप एंड डाउन नहीं है, लेकिन अच्छी चीज है कि मार्किंग और एल्यूमिनेशन दिया गया है। गाड़ी को मैन्युअली लॉक अनलॉक कर सकते हैं, सेफ्टी लॉक है। ओआरवीएम को इलेक्ट्रिकली एडजस्ट और फोल्ड करने के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। स्पीकर के placement, bottle holder, umbrella holder, थोड़ा एक्स्ट्रा स्पेस और एक सेफ्टी फीचर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर जो है वो इस तरीके से रिफ्लेक्टर विद लाइट जो दी गई है। अगर आपकी गाड़ी हाईवे पर है और पीछे वाला अगर आंखें खोल के चल रहा है तो काम आने वाली चीज है। स्कफ प्लेट, इसके ऊपर अगर कुछ blaze edition वगैरह की यहाँ पर थोड़ा बैजिंग वैजिंग दे देते हैं स्कफ प्लेट्स के ऊपर एल्यूमिनेशन के साथ, तो एक और फील गुड फैक्टर ऐड हो जाता, लेकिन नॉर्मल रखा गया जैसे बाकी में आता है। नीचे एक प्रॉपर डेड पेडल आपको जरूर मिलेगा। यहाँ कुछ कंट्रोल्स हैं, idle stop and go, hill descent control का, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम को इनेबल डिसेबल, और 3 लेवल की आपके पास हेडलाइट लेवलिंग जो है वो रहने वाली है। चलिए अब आते हैं जरा हम कैबिन के अंदर, और जब आप गाड़ी के अंदर आते हैं ना तो ये गाड़ी आपको पूरी तरीके से एहसास कराती है कि आप एक प्रीमियम एसयूवी में बैठे हैं। इंजन ऑन कर दिया है फिलहाल, सामने आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की एनिमेशंस आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पर देखने वाली है। फिलहाल डोर करते हैं क्लोज, थर्ड भी अच्छी खासी है भाई साहब, मतलब पूरा गाड़ी आपको फुल ऑन मजा देती है। कहीं ऐसा नहीं कह सकते हैं आप कि यार मेरे को मजा नहीं आ रहा। पूरा मजा देने के लिए आपको गाड़ी 100% कैपेबल है।
तो ये मेरे को इस गाड़ी के बारे में सबसे अच्छी चीज लगती है। चलिए सबसे पहली चीज हम बात करते हैं इस स्टीयरिंग व्हील के बारे में। लेदर रैप है डेफिनेटली, बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर जो है ग्लॉसी फिनिश दी गई है। साइड में आप देखेंगे तो हर जगह आपको डार्क क्रोम का यूज मिलेगा, इवन देन महिंद्रा के लोगों के ऊपर भी। S R S air bag, co driver side, side curtain, knee, तो टोटल इस वेरिएंट में आपको सात एयर बैग हैं जो कि मिल जाते हैं, जो कि एक अगेन अच्छी चीज हो गई। दूसरी चीज, अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो कंट्रोल्स हैं वो इसी आपके टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम से रिलेटेड हैं। इस सिस्टम के बारे में मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा क्योंकि ऑलरेडी हमने बहुत सारी वीडियोस में इस सिस्टम के बारे में बात कर रखी है। लेकिन एप्पल कारप्ले, एंड्रॉइड ऑटो, वो सब कुछ आप इसमें वायरलेसली यूज कर सकते हैं, कोई चक्कर नहीं। इधर जो आप देख रहे हैं वो आपका एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल यानी एडास वाले कुछ फीचर्स, क्रूज कंट्रोल नॉर्मल, वो सब चीजों से, और ये कुछ कंट्रोल्स आप यहाँ पर जो देख रहे हैं इस क्लस्टर को जो है वो आपके हैंडल करने के लिए हैं, मतलब इसको यूज करने के लिए हैं। Drive info, fuel info, vehicle info, navigation definitely आपको यहाँ पर सामने फुल स्क्रीन में भी आ जाएगा। अगर मैं इसे लॉन्ग प्रेस करके रखूंगा तो पूरा फुल स्क्रीन में नेविगेशन जो है वो आपको यहाँ पर विजिबल हो जाएगा, जो कि एक अगेन अच्छी चीज है। बाकी सारी बेसिक चीजें जो है वो आपको यहाँ पर मिलती हैं। स्टीयरिंग में अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको ऑटोमेटिक वाइपर्स मिल जाते हैं, बहुत अच्छी चीज। ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स जो है वो भी आपके पास यहाँ पर रहने वाले हैं, अगेन एक अच्छी चीज है। उसके साथ साथ अगर स्टीयरिंग में हम एडजस्टमेंट की बात करेंगे तो यहाँ आप चेक कर सकते हैं, टिल्ट भी आपको मिलेगा और टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट जो है वो भी आपको मिलेगा। यहाँ पर अगर आप एसी वेंट्स चेकआउट कर रहे हैं तो इसकी जो सराउंडिंग्स है इसमें भी आपको प्रॉपर जो है वो डार्क क्रोम की फिनिशिंग ही मिलने वाली है। हजार्ड के लिए स्विच यहाँ पर दिया गया है। कुछ यहाँ पर आप देखेंगे तो आपका ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटरिंग या पीछे अगर आपने कैमरा वगैरह की क्वालिटी वगैरह चेक करनी है तो वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। स्क्रीन सेवर वगैरह आप ऑफ कर सकते हैं। ड्राइव मोड्स आपको डेफिनेटली मिलते हैं, तो ड्राइव मोड्स यहाँ से आप जो है इसको एडजस्ट कर सकते हैं अगर आपने करना है तो। मैं कैमरे की क्वालिटी आपको एक्चुअली यहीं से पता लग जाएगी। ये देखिए, मैं एक बार गाड़ी को रिवर्स में ले लेता हूँ, अब देखिए आप, ये है कैमरा क्वालिटी। और यहाँ पर डेफिनेटली जो गाइडलाइंस हैं, एडेप्टिव गाइडलाइंस, वो भी आपको सामने क्लियरली विजिबल हो जाएंगी। इस पॉइंट पर अगर हम देखें तो डेफिनेटली यहाँ पर कैमरे की क्वालिटी में इंप्रूवमेंट की गुंजाइश है, लेकिन फिर भी ये आपका काम चला देगा। स्क्रीन के साथ जो इश्यूज थे पहले, टेक्निकल इश्यूज या फिर हम कह सकते हैं कि थोड़े बहुत ग्लिच, वो कभी कभार किसी ना किसी के साथ फेस करने पड़ जाते हैं किसी किसी कस्टमर्स को अभी भी, लेकिन मेरे हिसाब से वो कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। टाइम के साथ साथ महिंद्रा उसके ऊपर काम कर रहा है और कहीं ना कहीं वो आपकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट जो है वो भी हो जाता है। चलिए उसके बाद अब नीचे आप अगर चेकआउट करेंगे तो यहाँ से जरा हम पहले इसका ब्लोअर ऑन कर लेते हैं और थोड़ा सा फैन की स्पीड को कर देते हैं लो। ये एनिमेशंस वगैरह मेरे को ना इसकी काफ़ी अच्छी लगती है। टच रिस्पॉन्स भी अगर आप चेकआउट करेंगे तो काफ़ी अच्छी है। टेम्परेचर वगैरह सब कुछ आपको यहीं पर ही सारा कुछ दिखा देगा और अगर आप होम स्क्रीन में जाएंगे तो भी आप यहाँ पर सारी चीज़ों को जो है वो ईजिली हैंडल कर सकते हैं। सीट्स डेफिनेटली वेंटिलेटेड है, तो यहाँ पर अभी एयर का फ्लो भी आ रहा है, मज़ा आ रहा है, ठंडा ठंडा लग रहा है काफ़ी, तो वो एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। स्मार्ट एयर फिल्टर आपको उसमें मिलता है, प्योरीफायर आपको मिलता है, बेसिक सारी चीज़ें ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं मिलते हैं। क्लाइमेट कंट्रोल टू जोन का है, ऑटोमेटिक भी आएगा, मैक्स एसी भी आएगा। नीचे यहाँ पर आपको वायरलेस चार्जर मिलता है। फिलहाल तो मैंने सिर्फ कवर ही रखा हुआ है क्योंकि फोन बहुत हीट हो रहा था। और इधर थोड़ा सा कभी स्पेस है, यहाँ पर एक दो आपको मिलते हैं एक्चुअली, दोनों जो है वो आपके normal USB A type ports आपको मिलेंगे।
ये ऑटोमेटिक है, आप चाहें तो मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ भी जा सकते हैं, दोनों में आपको सिक्स स्पीड का ऑप्शन मिलेगा। ये सब आपको सामने जो है वो सॉफ्ट टच के साथ दिया गया है, जो कि काफी प्रीमियम दिखाई देता है। और यहाँ पर अगर आप ग्लॉव बॉक्स वगैरह की बात करेंगे तो ऊपर काफी अच्छी ट्रे, यहाँ पर जो आप देख रहे हैं लाइट है प्रॉपर आपको कूल्ड ग्लॉव बॉक्स, एक्चुअली इसमें कूल्ड ग्लॉव बॉक्स नहीं है, क्या है कूल्ड ग्लॉव बॉक्स जो है वो भी आपको यहाँ पर मिलेगा, लाइट जो है वो भी आपको मिलेगी, ऊपर प्रॉपर्टी, नीचे जो है काफी आपको स्पेस मिलेगा, यानी आप गाड़ी की मैनुअल वगैरह सब कुछ रखने के बाद अच्छा खासा उसे फिर भी यूटिलाइज कर पाएंगे। ये सब फिनिशिंग जो है वो आपको ग्लॉसी ही मिलने वाली है। ऊपर अगर आप चेकआउट करेंगे तो वाइजर की क्वालिटी बहुत प्रीमियम फील होती है। वैनिटी मिरर डेफिनेटली है एक एलईडी लाइट के साथ। और एक जबरदस्त फीचर बताऊं, ये देखो आप इसे एक्सटेंड कर सकते हैं। ये बहुत काम की चीज है, लेकिन मुझे मालूम है कि ज्यादातर लोग इसके ऊपर ध्यान ही नहीं देते या फिर इसे नजरअंदाज कर देते हैं। बहुत काम की चीज है, मैं सच बता रहा हूँ। फिलहाल सनग्लास होल्डर बढ़िया, इसके अंदर पैडिंग वगैरह जो है वो यूज की गई है। कैबिन में जो रीडिंग लाइट्स हैं वो आपको एलईडी बेस, एक बड़ा पैनोरामिक सनरूफ जो है वो आपके पास यहाँ पर है। चलती गाड़ी में कभी बाहर मत निकलना। एक छोटी सी यहाँ पर आपको जो है मूड लाइट देखने के लिए मिल जाएगी, इसके शायद कलर चेंज नहीं होते हैं। ड्राइवर साइड वाला जो वाइजर है इसको आप एडजस्ट तो कर सकते हैं इस तरीके से, लेकिन इसमें कोई टिकट होल्डर या कोई वैनिटी मिरर या लाइट वो सब चीजें नहीं दी गई हैं। और ऑटो डिमिंग आईआरवीएम नहीं है। वाह, मतलब साढ़े उनतीस तीस लाख रुपए बंदा खर्च कर रहा है और ये करेगा वो बैठ के यहाँ पर। तो ये चीजें कुछ हैं ऐसी जो कि आपको फील होंगी, लेकिन आप जैसे ही गाड़ी के कंफर्ट को देखना शुरू करते हैं ना, क्या कमांडिंग पोजीशन आपको मिलती है, जबरदस्त विजिबिलिटी, बढ़िया under thigh support, bolster support, adjustable seat belt की हाइट, एडजस्टेबल हेडरेस्ट, सब। तो वहां पर आप कुछ चीजों के साथ कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार हो जाते हो, क्योंकि ये जो गाड़ी है ना वो आपको एक फील देती है कि यार मैं प्रीमियम चीज भी रख रहा हूँ, धांसू चीज भी रख रहा हूँ। और एसयूवी का मतलब क्या है? पावर। और ये ऐसी पावर जनरेट कर कर देती है ना कि आपको पूरा थ्रिल महसूस कराती है। ये डीजल के साथ साढ़े चार सौ एनएम तक का टॉर्क डिलीवर करती है। तो अपने आप में कुछ चीज तो है जो कि लोग इस गाड़ी को इतना पसंद करते हैं। फिलहाल चलिए एक बार चलते हैं जरा सेकंड रो में, और सेकंड रो में आपको क्या कुछ मिलेगा अब जरा हम उसकी भी बात कर लेते हैं। अभी देखो मैंने डोर करा बंद, ये जो सीट है अब ये अपने आप ही आगे मेरी ड्राइविंग पोजीशन के ऊपर जाना शुरू हो जाएगी। सबसे पहली चीज अगेन यहाँ पर स्टिचिंग वगैरह आपको बहुत अच्छी और प्रीमियम साफ सुथरी एकदम यहाँ पर विजिबल हो जाएंगी। इसको आप डेफिनेटली नीचे कर सकते हैं। मैंने क्यों करा है मैं आपको वो दिखाता हूँ। ये तो है आपका देखिए फर्स्ट वे रिक्लाइन, लेकिन आप चाहें तो थोड़ा सा कंप्रोमाइज करना एक बार। ये देखो ये टू वे में रिक्लाइन हो जाती है, मतलब थोड़ा सा आप एक्स्ट्रा रिक्लाइन कर सकते हैं अगर आपको एक्स्ट्रा कंफर्ट चाहिए, और पीछे अगर कोई नहीं बैठा है या फिर बच्चे बैठे हैं तो। वैसे वो बच्चों के लिए ही ज्यादा कंफर्टेबल है मेरे हिसाब से, बाकी आप देख लेना। यहाँ हेडरेस्ट के ऊपर अगेन आपको उसी तरीके के एम्बलम्स जो है वो दिख जाएंगे। सीट बेल्ट्स के लिए यहाँ पर भी प्रॉपर क्लैंप्स आपको मिलने वाले हैं। और यहाँ पर अगर आप चेकआउट करेंगे तो मिडल वाले पैसेंजर के लिए लैप बेल्ट कौन देता है यार अब, तो वो चीज है थोड़ा सा आपको यहाँ पर आप चेकआउट करेंगे तो आइसोफिक्स सीट्स के माउंट है, आर्मरेस्ट आपको मिलता है, लेकिन इनमें कप होल्डर्स नहीं आते हैं। यहाँ पर मैं आपको चेक करा देता हूँ, इसमें हाँ इसमें कप होल्डर्स नहीं है, हैं, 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 sorry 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 sorry, cup holders आपको मिल जाते हैं। सिक्सटी फोर्टी का स्प्लिट जो है वो भी आपको यहाँ पर मिलता है और रियर में प्रॉपर एसी वेंट्स आपको दिए गए हैं। यहाँ आप अपना फोन रखिए, C type fast charging port आपके पास है, सीट बेल्ट की हाइट एडजस्टेबल जिसकी हमने ऑलरेडी बात कर ली, स्काई रूफ ऑलरेडी बात कर ली, grab handle foldable with coat hook. ये जो लाइट्स आप देख रहे हैं अगेन आपको एलईडी में मिलने वाली है, जो कि एक काफी अच्छी चीज हो गई। पीछे का डोर आप चेकआउट करेंगे तो बहुत ज्यादा सुंदर दिखाई देता है, ऑल ब्लैक है, इजी टू मेंटेन और प्रीमियम भी दिखता है। स्पेशली यहाँ पर ये जो आप पियानो फिनिशिंग देख रहे हैं इसकी वजह से और ये डार्क क्रोम की वजह से ये डोर बहुत ज्यादा हाईलाइट होता है और सुंदर दिखाई देता है। स्पीकर की प्लेसमेंट यहाँ पर आपको मिल जाती है। नीचे आप देखेंगे बॉटल होल्डर, थोड़ा extra space, child safety lock वो भी आपको यहाँ पर मिलेगा। थर्ड रो की हमने ऑलरेडी बात कर ली, बैठ के दिखाने की जरूरत नहीं है, गाड़ी बहुत पुरानी हो चुकी है, ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो में थर्ड रो में बैठ बैठ कर दिखा चुका हूँ, बता चुका हूँ कैसा है। और मैक्सिमम अब तो सबको पता ही है यार, आधे से ज्यादा तो लोग तो एक्सयूवी ले लेकर रपटा रपटा के थक चुके हैं, गाड़ी को रगड़े पड़े हैं, तो पता ही है कि हाँ भाई कैसा कंफर्ट ये थर्ड रो में देती है। चलो अब मेन मुद्दे की बात पर आते हैं, जिसकी वजह से लोग इस गाड़ी को, ओ भाई साहब क्या जबरदस्त वेट है यार इसके हुड में, बहुत अच्छा खासा वेट है, प्रॉपर इंसुलेशन आपको यहाँ पर दिया गया है। और यहाँ पर आपको मिलता है 2.2 लीटर का टर्बोचार्ज सीआरडी डीजल इंजन, और ये जनरेट करता है 182 बीएचपी के आसपास की पावर और 450 न्यूटन मीटर तक का टॉर्क। माइलेज की कुछ खास ज्यादा उम्मीद मत रखना, कंपनी होने को 15-16 क्लेम करती है, लेकिन इतनी मिलने नहीं वाली, क्योंकि जहां पर इतना जबरदस्त ये गाड़ी आपको पावर जनरेट कर कर दे रही है तो वहां थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज तो भाई आपको भी करना पड़ेगा इस गाड़ी की फ्यूल इकोनॉमी के साथ। वैसे मैंने एक चीज देखी है, ज्यादातर लोग जो महिंद्रा की ओर शिफ्ट होते हैं ना, वो ज्यादा फ्यूल इकोनॉमी के बारे में सोचते नहीं है, मतलब थोड़ा सा सोचते हैं, ज्यादा नहीं सोचते हैं। वरना थार जो 5-7 किलोमीटर पर लीटर की एवरेज देती है उसे कौन लेता, लेकिन टशन के लिए लेते हैं। सेम वही चीज आपको यहाँ मिलेगी। महिंद्रा का ये जो इंजन है एमहॉक, ये बहुत जबरदस्त इंजन है, बहुत ही, पेट्रोल भी बहुत शानदार है एमस्टैलियन, लेकिन ये बहुत ही कमाल का इंजन है, काफी अच्छा thrill, fun to drive experience, बहुत ही मजेदार। आपको थ्रोटल अगर अपने एक्सेलरेशन पे पैर रखा तो इंजन तुरंत रिस्पॉन्स करता है, तो वो अगर आपको फन टू ड्राइव एक्सपीरियंस चाहिए है ना, तो ये गाड़ी बाकमाल है। हालांकि इसका कंपैरिजन जो है वो बहुत अच्छे अच्छे धुरंधरों से होता है, टाटा सफारी है, लेकिन उसमें कुछ ना कुछ इश्यूज भाई मेरे को तो फील होते ही रहते हैं, पता नहीं क्यों, लेकिन हाँ होते हैं। कभी इलेक्ट्रॉनिक कुछ कंपोनेंट्स उसके काम नहीं करते, कभी कुछ, कभी कुछ, कभी फिट एंड फिनिश। हालांकि महिंद्रा, मैं ये नहीं कहूँगा कि महिंद्रा में आपको सिस्टम से रिलेटेड कुछ ग्लिच नहीं आता, थोड़ा बहुत ग्लिच इसमें लोगों को आया है, कस्टमर्स को आया है। मैंने भी जब गाड़ी को चलाया तो मैंने एक दो बार एक्सपीरियंस किया है, लेकिन हाँ, लेकिन फिट एंड फिनिश के मामले में तो गाड़ी यार क्या प्रीमियम फील देती है ना, मजा आता है। फिलहाल blaze edition, ब्लेज का मतलब ज्वाला जो हमने बात करी थी, उसी चीज से इंस्पायर्ड कलर, मैट फिनिश के साथ रेड, रूफ ब्लैक, सामने grill black, alloy wheel black, तो ऐसी कुछ चीजों को कर कर एक अच्छा फील गुड फैक्टर और एक यूनिक एडिशन महिंद्रा ने लॉन्च जरूर किया है और मेरे को उम्मीद है कि बायर्स को ये चीज पसंद आने वाली है। फिलहाल आपको कैसी लगी आप एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, वीडियो कैसा लगा वो भी जरूर बताना, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत करना। बहुत जल्द आपसे फिर एक नई वीडियो के साथ मिलूंगा और छोटी मोटी इंफॉर्मेशन या फिर कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए एक बार इंस्टाग्राम पर भी आ जाना, अच्छा लगेगा तो फॉलो भी कर लेना। धन्यवाद।